हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ICSE Class 10th Maths के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर Arithmetic Progression से रिलेटेड कुछ Multiple Choice Questions। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड Multiple Choice Questions के कई वीडियोस बनाए हैं, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विथ फर्स्ट क्वेश्चन, जो है हमारे पास three numbers in AP have sum 15। तो हमारे पास तीन नंबर्स हैं जो कि एपी में हैं और उनका सम कितना है, उनका सम बताया जा रहा है कि 15 है। द मिडिल टर्म इज, तो आपको बतानी है कि इनमें मिडिल टर्म क्या होगी। तो बहुत ही आसान है क्वेश्चन है। तो मान लेते हैं पहली जो टर्म है आपके पास that is a, दूसरी टर्म क्या होती है ए प्लस डी, तो A plus A plus D, और तीसरी टर्म क्या हो जाएगी plus A plus two D. तो ए पहली टर्म हो गई ए प्लस डी, दूसरी टर्म हो गई और ए प्लस टू डी तीसरी टर्म हो गई, तीनों का सम कितना है 15 है। ध्यान रखिए दूसरी टर्म यानी कि मिडिल टर्म क्या है ए प्लस डी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ए ए ए यानी कि three A plus D plus two D यानी कि three D is equal to आ रहा है हमारे पास 15। तो आप कह सकते हो 3 कॉमन लेके ए करेक्ट, यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा A plus D is equal to 15, और you can say A plus D, यहाँ पे 3 कॉमन है, 3 को उधर डिवाइड कर देंगे तो A plus D equal to क्या हो जाएगा 15 बाई 3 यानी कि 5। तो correct answer will be 5। बहुत इजी ये क्वेश्चन था हमारे पास। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है if nth term of AP is 2n plus 7 then 7 term of AP is। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ए एन आपको दिया हुआ है यानी कि nth term that is 2n plus 7, और आपको क्या पता करना है, आपको पता करना है 7 टर्म, यानी कि आपको पता करना है एन की वैल्यू क्या है ए सेवन। ए सेवन क्या हो जाएगा 2 इंटू सेवन प्लस सेवन, तो ये कितना हो जाएगा 2 into seven that is 14 plus 7 कितना हो जाएगा 21। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा 21। Again very easy question. Next question हमारे पास है if the sum of n terms of an AP is 5n square plus 3n then sum of it 10 term। तो इसकी 10 टर्म्स का सम क्या हो जाएगा। तो देखिए एस एन दिया हुआ है, सम ऑफ एन टर्म्स आपको दिया हुआ है that is 5n square plus 3n। तो आपको क्या पता करना है, आपको पता करना है एस टेन। तो एस टेन क्या हो जाएगा 5 इंटू टेन का square plus three into N. N कितना है यहाँ पे 10 है। देखिए कितने आसान क्वेश्चंस आपके पास आते हैं। तो 5 इंटू टेन का स्क्वायर होता है 100, यानी कि हो जाएगा 5 इंटू हंड्रेड यानी कि 500 प्लस 3 इंटू टेन यानी कि 30। So answer will be 530। Option D will be your correct answer. तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है if nth term of A P four seven ten is eighty two then the value of n. तो यहाँ पे देखिए ए एन दिया हुआ है आपको, देखिए ए दिया हुआ है आपको, ए कितना हो जाएगा, ए है आपके पास four. Then D, common difference कैसे पता करते हैं, second term minus first term, यानी कि आप कह सकते हो सेवन माइनस फोर जो कि हमारे पास थ्री, करेक्ट। और आपको दिया हुआ है ए एन, ए एन की वैल्यू दी है यानी कि एन टर्म दिया हुआ है एट्टी टू। अब हम क्या करते हैं, एन एथ टर्म का फॉर्मूला यूज करते हैं, that is A N equal to A plus N minus one D. तो यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए वैल्यू पुट करते हैं हम ए एन की, ए एन की वैल्यू दी हुई है eighty two is equal to A दिया हुआ है आपको फोर प्लस यहाँ पे लिख सकते हैं हम N minus one into D दिया हुआ है आपको थ्री। तो फोर को इधर भेज के माइनस कर लेते हैं, एट्टी टू माइनस फोर हो जाएगा seventy eight is equal to three into three को मैं बाहर ले लेता हूँ एन माइनस वन। अब मैं थ्री को इधर डिवाइड कर लेता हूँ तो सेवेंटी एट थ्री से डिवाइड करेंगे अगर हम सेवेंटी एट को, so it will become three into two that is six. तो ये हो जाएगा twenty six is equal to N minus one, one को उधर भेजेंगे तो ऐड हो जाएगा यानी कि twenty seven equal to N, N की वैल्यू क्या आ रही है ट्वेंटी सेवन। तो correct answer will be twenty seven. तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है A B C are in A P then. तो अगर ए बी और सी ए पी में होते हैं तो आपको पता है ए पी में होने के लिए क्या चाहिए होता है, कॉमन डिफरेंस, यानी कि सेकंड टर्म कौन है, B minus first term is equal to C minus B, means third term minus second term, difference हमेशा कॉमन रहेगा। तो आप प्लस वालों को एक साइड कर लीजिए, तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, बी को इधर कर लीजिए तो क्या हो जाएगा टू बी, इस बी को मैं इस साइड लेके आ जाऊंगा और ए को उधर भेज दूंगा, तो टू बी इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास सी प्लस ए। क्या हमारे पास कोई ऐसा ऑप्शन है? बिल्कुल है, ये है हमारे पास A plus C is equal to two B. So correct answer will be option C. ये भी हमारे पास इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है twelfth term of A P x minus seven, x minus two and x plus three. ये हमारे पास एक ए पी है और आपको बतानी है ट्वेल्थ टर्म। तो फर्स्ट टर्म क्या हमारे पास देख सकते हो आप, फर्स्ट टर्म कितनी हो जाएगी, फर्स्ट टर्म हमारे पास x minus seven यानी कि a हो गया x minus seven. अब हम कॉमन डिफरेंस देखेंगे तो कॉमन डिफरेंस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सेकंड टर्म यानी कि x minus two minus x minus seven. तो देखिए x minus two minus x minus seven हो जाएगा x minus टू प्लस यहाँ पे आ जाएगा माइनस एक्स माइनस का हो जाएगा यहाँ पे प्लस प्लस सेवन हो जाएगा, तो x से x cancel, minus two plus seven यानी कि फाइव। कॉमन डिफरेंस कितना आ गया, फाइव आ गया हमारे पास। और अब हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए ट्वेल्थ टर्म ऑफ एपी यानी कि ए ट्वेल्व की वैल्यू चाहिए। तो ए ट्वेल्व कितना हो जाएगा हमारे पास, ए ट्वेल्व हो जाएगा हमारे पास a plus twelve minus one यानी कि इलेवन डी। तो that is a कितना है, x minus seven plus eleven into D कितना है five. So answer will be x minus seven plus fifty five, x minus seven plus fifty five that will be equal to x plus forty eight will be your answer. So answer क्या हो जाएगा आपका, x plus forty eight. तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है Nth term of A P is minus five, जो हमारे पास एक ए पी है minus five minus two one up to so on, तो nth term पूछा जा रहा है। तो आपको दिया हुआ है ए कितना है हमारे पास माइनस फाइव। अगेन हमको क्या पता करना है, डी पता करना है, कॉमन डिफरेंस पता करना है। तो क्या हो जाएगा minus two minus minus five, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए तो माइनस टू प्लस फाइव हो जाएगा ये, that will be equal to three. तो ध्यान रखिए कॉमन डिफरेंस यहाँ पे थ्री आ रहा है, यहाँ पे आप गलती मत कीजिए, माइनस प्लस माइनस में मिस्टेक मत कीजिए कोई भी। तो यहाँ पे हमको क्या चाहिए, अब ए एन चाहिए, यानी कि एन एच टर्म चाहिए। तो एन एच टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो अब ए की वैल्यू पुट कर लेते हैं, एन की वैल्यू तो हम एन ही पुट करेंगे क्योंकि एन एच टर्म पूछा है, एन की वैल्यू दी नहीं है। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, minus five plus N minus one into three. तो ये कितना हो जाएगा, आप इसको ब्रैकेट को ओपन कर सकते हो, तो minus five plus three N minus three. So answer will be three N, that will be equal to three N minus five minus three, ये हो जाएगा माइनस एट। तो आंसर आएगा आपका थ्री एन माइनस एट, यानी कि option D will be correct answer. तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। और अब हमारे पास है next question, question number eight, if nth term of an A P is five minus three N, तो कॉमन डिफरेंस पता करना है। तो कॉमन डिफरेंस पता करने के लिए आपको दिया हुआ है एनथ टर्म। अब आपको एनथ टर्म दिया हुआ है तो आप कुछ भी पता कर सकते हो, जैसे एनथ टर्म यानी कि आपको दिया हुआ है फाइव माइनस थ्री एन, यहाँ से आप पता कर सकते हो फर्स्ट टर्म, यानी कि अगर मैं एन की वैल्यू वन पुट कर दूं तो ए वन यानी कि ए की वैल्यू क्या आ जाएगी five minus three into one, तो ये कितना हो जाएगा that will be equal to five minus three होता है हमारे पास टू। उसी तरीके से सेकंड टर्म, सेकंड टर्म क्या हो जाएगा that is five minus three into two, five minus six equal to minus one. तो देखिए फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म आ गई मेरे पास, तो कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस क्या हो जाता है A two minus A one. इस चीज़ का आपको ध्यान जरूर रखना है। तो यानी कि minus one minus two that will be equal to minus three. Common difference क्या हो जाएगा, common difference will be minus three. Option B will be correct answer. तो I hope कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। और अब है हमारे पास question number nine, if five two K minus three and nine are in A P, तो वैल्यू ऑफ के इज, तो क्या हो जाएगा, क्या करेंगे हम इसमें, बहुत ही आसान सा काम करेंगे, कॉमन डिफरेंस। तो सेकंड टर्म क्या है हमारे पास two K minus three minus first term है five is equal to third term यानी कि nine minus second term two K minus three, बस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए टू के माइनस ये हो जाएगा हमारे पास eight is equal to nine minus two K, ये हो जाएगा प्लस थ्री। और अब हम क्या करेंगे, टू के टू के एक तरफ कर लेते हैं और बाकी नंबर्स को एक तरफ कर लेते हैं, तो हो जाएगा हमारे पास फोर के। तो four K is equal to nine plus three होता है ट्वेल्व, और ये एट इधर ऐड हो जाएगा तो इक्वल टू ट्वेंटी हो जाएगा। तो के इक्वल टू कितना हमारे पास ट्वेंटी बाई फोर यानी कि five, the value of K is five. तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा।
और अब हमारे पास है last question, nine term from the end of A P is. तो ये ए पी दी हुई आपको, नाइन टर्म पता करनी है आपको फ्रॉम द एंड. तो हम क्या करेंगे, अगर हम यहाँ पे देखिए कुछ नहीं, हमको कॉमन सेंस यूज करना है। अगर हम एंड से काउंट करेंगे तो फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगी हमारे पास, A equal to, A equal to हो जाएगा वन फोर्टी सेवन। अब लास्ट से हम लिख रहे हैं तो सबसे पहले वन फोर्टी सेवन लिखेंगे, उसके बाद कॉमा कॉमा करके फिफ्टीन, इलेवन, सेवन इस तरीके से आएगा। अब अगर आपको कॉमन डिफरेंस निकालना है तो कॉमन डिफरेंस कैसे निकालेंगे, इलेवन माइनस फिफ्टीन या सेवन माइनस इलेवन ऐसे निकालेंगे, क्योंकि अब एपी उल्टी हो गई है। तो क्या हो जाएगा, इलेवन माइनस फिफ्टीन या आप सेवन माइनस इलेवन भी कर सकते हो, that is equal to minus four. Seven minus eleven भी माइनस फोर ही होता है। तो अब आपको क्या पता करना है, नाइन टर्म पता करना है लास्ट से। तो लास्ट से मैंने एपी लिख दी, फर्स्ट टर्म पता चल गई, कॉमन डिफरेंस पता चल गया, तो ए नाइन पता करना है। तो ए नाइन इक्वल टू कितना हो जाएगा, that is A plus eight D, ध्यान रखना। तो that will be equal to one forty seven plus eight into four, यानी कि माइनस फोर हो गए, डी की वैल्यू माइनस फोर है, तो that is one forty seven minus thirty two. और अगर वन फोर्टी सेवन में से आप one thirty two, one thirty two minus करते हैं तो answer will be hundred and fifteen. So answer will be hundred and fifteen. तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। So this is all in this video. अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी डाउट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम में क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। अगले वीडियो में हम मैथ्स के एक और चैप्टर से रिलेटेड Multiple Choice Questions डिस्कस करेंगे। So see you in the next video. Thank you very much.